Hello friends, welcome back to my channel Tripti's kitchen. Friends, आज की हमारी रेसिपी है coffee muffins. ये बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, बच्चों को तो बहुत पसंद होता है मफ़िन्स। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी, इसे कैसे बनाएँगे। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही कम समय में आप इसे रेडी कर सकते हैं। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बाउल जिसमें मैंने गर्म पानी डाला है। पानी अच्छा गर्म होना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे कॉफ़ी। तो मैंने यहाँ पे नेस्ले का कॉफ़ी लिया है, आप कोई भी इंस्टेंट कॉफ़ी ले सकते हैं इसमें। अब इसमें डालेंगे हम विनेगर, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब, और साथ ही इसमें हम डाल देंगे तीन चार ड्रॉप वनीला एसेंस। तो ये मैंने वनीला एसेंस डाल दिया है इसमें। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब हम अपना ड्राई इंग्रेडिएंट देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें मैं रखूँगी छलनी। हमें सारे इंग्रेडिएंट छान के लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है मैदा। मैदा हम छान लेंगे, छान के लेना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हम इसमें कोको पाउडर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे two table spoon cocoa powder डाला है। साथ ही इसमें पिसा हुआ शक्कर डालेंगे। पाउडर शुगर लिया है मैंने हाफ़ कप। आप मीठा अपने अनुसार स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट डाला है। सॉल्ट डालने से टेस्ट जो है और इन्हेंस हो जाता है। यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर डाला है और बेकिंग सोडा लिया है। दोनों मैंने वन फोर्थ टी स्पून लिया है। अब इसे हम अच्छे से छान लेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप लम्ब्स पड़ जाते हैं, तो यहाँ पे हम स्पून की हेल्प से पूरा अच्छे से इसे छान लेंगे। अब हम इसमें अपने जो वेट इंग्रेडिएंट है हमारे, जो कॉफ़ी का मिक्सचर बनाया था वो डाल देंगे। अब इसमें मैं डालूँगी मिल्क। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप मिल्क लिया है, जिसे मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करूँगी। अब ये बाकी का मिल्क भी हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मुझे ये थोड़ा थिक लग रहा है तो मैं इसमें वन टेबल स्पून मिल्क और डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून मिल्क और डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मफ़िन्स बहुत ईज़िली बन जाता है फ्रेंड्स और फटाफट से बन जाता है। तो ये देख सकते हैं हमारा जो मिक्सचर है वो रेडी है केक का। तो यहाँ पे मैंने सिलिकॉन मोल्ड लिया है, आप कोई भी कप केक का मोल्ड ले सकते हैं। तो इसमें मैं हाफ हाफ इसको फिल कर दूँगी।
ये बनने के बाद थोड़ा फूलेगा तो इस वजह से इसमें हाफ़ हाफ़ हम डालेंगे। आप चाहे तो इसको ऊपर से और गार्निश कर सकते हैं, चोको चिप्स या चॉकलेट वगैरह डाल के, लेकिन मैं इसे सिंपल बना रही हूँ, इसमें कोई भी डेकोरेशन नहीं करूँगी। तो यहाँ पे हमने सारे हमारे जो मोल्ड है उसे फिल कर लिए हैं। अब मैं इसे आज oven में नहीं बना रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि जिनके पास oven नहीं है वो कैसे बनाए ये मैं इसमें बता रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है जिसे मैंने प्री हीट कर लिया है। इसे गर्म करने के लिए 10 मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था ढक कर। अब इसमें मैंने स्टैंड लगाया है। अब इसमें हम अपना मफिन्स डाल देंगे और इसे धीमी आंच में बेक होने देंगे। इसे ढक दूंगी मैं और 20 से 25 मिनट के लिए इसे धीमी आंच में हम बेक होने देंगे। तो ये देखिए मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है। अब 20 से 25 मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी। तो 25 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, 25 मिनट्स के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे मफिन्स जो हैं, हमारे कप केक फूल गए हैं और जो हमने टूथपिक डालकर चेक किया तो वो एकदम क्लीन निकला, मतलब हमारा जो कप केक है वो एकदम रेडी है। तो यहाँ पे मुझे थोड़ी दिक्कत हो रही है इसको निकालने के लिए, क्योंकि मैंने बड़ा प्लेट रख दिया था। तो ये देखिए निकल गए हैं हमारे मफिन्स और ये ठंडे भी हो गए हैं। तो सिलिकॉन मोल्ड में तो बहुत ईज़िली निकल जाता है। ऐसे भी आप अगर डालेंगे किसी मोल्ड में तो अच्छे से ग्रीस करके डालिएगा तो निकल जाएगा। तो ये देखिए मैंने सबको अनमोल्ड कर लिया है। अब मैं इसे कट करके बताती हूँ आपको कि कितना स्पॉन्जी और कितना फ्लफ़ी बना है हमारा कपकेक।